हेलो दोस्तों, नमस्कार। Profit Guru channel में एक बार नए मार्केट अपडेट के साथ आप लोगों का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, मार्केट अभी तो हमें बहुत अच्छा दिख रहा है, लेकिन कल इसका दृश्य किस प्रकार से दिखेगा ये तो मार्केट ही जानने वाला है। क्यों? क्योंकि आज अभी आपको मार्केट बंद है, संडे का दिन है, तो आपको दिख रहा है कि मार्केट सत्रह हज़ार पाँच सौ अट्ठावन रुपये नब्बे पैसे पर क्लोज़ हुआ है। कल हो सकता है कि मार्केट आपको सत्रह हज़ार दो सौ पर भी दिखे, ठीक है। ये एक्सपेक्टेशन किया जा रहा है कि इतनी बड़ी गिरावट मार्केट में आ सकती है एक सिंगल डे में। वैसे तो हमारा मार्केट दोस्तों अठारह हज़ार से गिरना एक बार फिर से चालू हुआ है। छः महीने की अगर मैं बात करता हूँ तो छः महीने में ये दूसरा मौका है जो मार्केट इतना बड़ा डीप हमें दिखा रहा है। और एक साल की अगर मैं बात करता हूँ तो एक साल में चौथा ऐसा मौका है जब मार्केट में बड़ी सी गिरावट आ रही है। तो इसी डीप में दोस्तों आप बढ़िया से क्या कर सकते हो, ये जो मैं आपको तीन कंपनी अपडेट कर रहा हूँ इनमें आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हो अपने ओपिनियन के हिसाब से, क्योंकि जो इन तीनों कंपनियों से रिलेटेड जो न्यूज़ आते हैं हमें देखने को मिल रही है, जिनका नाम आप लोगों ने टाइटल में देखा, तो ये काफ़ी अच्छी हमें देखने को मिल रही है। और ये इनके फ्यूचर को दोस्तों क्या करती है, कंफर्म करती है कि हाँ ये कंपनियां आगे हमें और भी अच्छा परफॉर्मेंस दिखा सकती है, ठीक है। तो चलिए एक एक करके तीनों कंपनियों को कवर कर लेते हैं। तो सबसे पहले देखते हैं दोस्तों टाटा पावर को। तो टाटा पावर के अपडेट के लिए दोस्तों मैं गुड रिटर्न की साइट के ऊपर आया हूं और आप टाइम फ्रेम देख सकते हैं, ये न्यूज़ कब का है, छब्बीस तारीख का है, ठीक है। This multibagger large cap Tata group stock gets at rating for target price 262। मतलब दोस्तों ये बताया जा रहा है, ठीक है, कि ये Stock आगे और भी मल्टी बैगर रिटर्न आपको दे सकता है। ये दोस्तों टाटा ग्रुप का एक लार्ज कैप Stock है, ठीक है। इसमें एक नई रेटिंग एडिट की गई है और इसका एक नया टारगेट प्राइस हमारे सामने देखने को मिल रहा है, ठीक है। चलिए डिटेल में एनालिसिस करते हैं न्यूज़ को। The brokerage firm ICICI security, ठीक है, ये दोस्तों हमारे इंडिया का क्या है, ये ब्रोकरेज हाउस है जो कि एक बैंकिंग सेगमेंट का है। इसने ए डबल डी की क्या दी है दोस्तों, रेटिंग दी है। किसको, टाटा पावर कंपनी लिमिटेड को, ठीक है, क्योंकि ये एक लार्ज कैप कंपनी और टाटा ग्रुप का Stock है। The brokerage downgrade Tata power, ठीक है, पहले इन्होंने दोस्तों क्या किया था, इसी Stock को डाउनग्रेड में रेटिंग दिया था। उसके बाद आप क्या किया है, Tata power for buy to added, मतलब ये बोल रहे हैं कि आप बाय कर सकते हो और ए डबल डी का इन्होंने रेटिंग दिया है और टारगेट प्राइस दिया है 262 का। करेंट मार्केट प्राइस के हिसाब से दोस्तों ये पोटेंशियल आपको मिल सकता है करीबन 12% तक, मतलब यहाँ से 12% तक का आपको रिटर्न मिल सकता है टाटा पावर के अंदर। ये बहुत बड़ा न्यूज़ हमें देखने को मिल रहा है, या बोल सकते हैं बहुत बड़ा अपडेट हमें देखने को मिल रहा है। अब आईसीआईसीआई सिक्योरिटी ने दोस्तों टाटा पावर को किस बेस पे ये अपडेट दिया है दोस्तों, ये उसी को मालूम है, ठीक है। अब हमारा अगर हम रिपोर्ट देखें तो देखिए TATA POWER, power industry में TATA POWER काफ़ी पुराने समय से काम कर रहा है, वहाँ से उसको एक भी रुपए की ग्रोथ नहीं मिली, क्योंकि दोस्तों कुछ टेंडर ये बड़ी मुश्किल से जीत पाता था, बाकी के टेंडर गवर्नमेंट पावर कंपनी ले जाती थी। लेकिन जब से इसने अपने बिजनेस में कुछ नए बिजनेस ऐड किए हैं, ग्रीन एनर्जी, क्लीन एनर्जी वाला, इलेक्ट्रिक सेगमेंट वाला, सोलर पैनल वाला, ऐसे बिजनेस कुछ ऐड किए हैं जब से इसने, तब से दोस्तों इसकी जो गाड़ी है वो अच्छी तरीके से चल पड़ी है, अच्छी तरीके से चल पड़ी है। अगर आप यहाँ भी देखेंगे तो आप देखें लास्ट ट्रेडिंग सेशन में Stock में ढाई परसेंट की तेजी देखने को मिली और दो सौ पैंतीस रुपये के आसपास Stock ने क्या किया, हमें क्लोजिंग प्राइस दिखाया। लास्ट एक साल का अगर चार्ट मैं आपको दिखाता हूं तो आप देख सकते हैं लास्ट एक साल के चार्ट में Stock क्या कर रहा है। Stock दोस्तों जैसे ही यहां से इसने ब्रेकआउट दिया है, दो सौ रुपये का सपोर्ट बना लिया है और तीन सौ रुपये का हायर देन वाला रिजेक्शन बना लिया है। इसी रेंज में क्या कर रहा है दोस्तों, Stock कंसोलिडेट कर रहा है। क्या मालूम कब तीन सौ रुपये के लेवल को ये ब्रेकआउट दे पाएगा, क्योंकि Stock का जो बावन बिक का हाई आप देख सकते हैं दो सौ अंठानवे रुपये का है, ठीक है, दो सौ अंठानवे रुपये का। और टारगेट कितना दिया है दोस्तों, दो सौ बासठ रुपये का। किसने, आईसीआईसीआई सिक्योरिटी ने। तो ये कंसोलिडेटेड रेंज जब तक दोस्तों ब्रेक नहीं होगी ऊपर की साइड में, तब तक दोस्तों अच्छी खासी रैली नहीं देखने को मिलेगी, ये पता है आईसीआईसीआई सिक्योरिटी को। तभी दोस्तों उसने दो सौ बासठ रुपये का ही टारगेट दिया है, जो इजीली तरीके से दोस्तों TATA POWER के अंदर अचीव हो सकता है। उसको भी पता है कि तीन सौ रुपये का जब तक TATA POWER लेवल नहीं ब्रेक करेगा तब तक यहाँ पर हमारा जो टारगेट हम देंगे वो अचीव नहीं करेगा। तो इसके लिए उन्होंने टारगेट यहीं का दे दिया है। जैसे ही अचीव होगा आईसीआईसीआई सिक्योरिटी खड़े होंगे और चिल्लाने लगेंगे मेरा टारगेट अचीव हो गया है, ठीक है। तो खैर TATA POWER के अंदर तो ये न्यूज़ एक पॉजिटिव हुई, आप मान के चलेगा। अगर कल की डेट में और बड़ा डीप अगर इस कंपनी के अंदर मिलता है तो अपनी पोजीशन को दोस्तों कंटिन्यू कर सकते हैं और नई पोजीशन भी आप इसमें बना के चल सकते हैं फॉर टू लॉन्ग टर्म, ठीक है। चलिए सेकेंड कंपनी को देखते हैं दोस्तों। सेकेंड कंपनी के लिए हम आ चुके हैं C N B C T V eighty dot com की साइट के ऊपर। ये न्यूज़ है दोस्तों DIXON TECHNOLOGY से रिलेटेड, जिसने दोस्तों क्या हो रहा है, एक नाम अभी सामने आ रहा है कि ये एप्पल से भी टाई अप कर सकता है आईफोन 14 को मैन्युफैक्चर करने से रिलेटेड। DIXON TECHNOLOGY के पास ये बहुत बड़ा अपॉर्चुनिटी आ रहा है। Apple has decide to being manufacture manufacturing the iPhone 14 in the India. मतलब दोस्तों एप्पल ने डिसाइड किया है कि हम हमारा जो आईफोन 14 है, ठीक है, वो जितने भी सीरीज में निकलेगा आईफोन 14, वो सभी सीरीज को दोस्तों हम क्या करेंगे, भारत में क्या करेंगे, मैन्युफैक्चर करेंगे। क्यों? क्योंकि अभी वो चाइना से थोड़ा सा अलग हट रहा है।
अपना वहाँ का जो प्रोडक्शन है वो थोड़ा कम कर रहा है, अपना जो उत्पादन है वहाँ पर वो कम कर रहा है। क्यों? क्योंकि चाइना दोस्तों सभी देशों की तरफ से चर्चा में आ चुका है और मतलब काफ़ी ज़्यादा बैन भी हो चुका है, जिसके कारण दोस्तों आईफोन 14 ये फैसला ले रहा है, ठीक है। आने वाले मतलब एक दो महीने में ही आईफोन 14 लॉन्च भी होने वाला है, बहुत सारे देशों में बन चुका है ये, और भारत के लिए ये दोस्तों जगह ढूंढ रहा है एप्पल, इसने अनाउंसमेंट तो कर दिया है। तो इसी कैटेगरी में दोस्तों DIXON TECHNOLOGY का नाम सबसे ऊपर आता है, क्योंकि दोस्तों इसको मोबाइल मैन्युफैक्चरिंग करने का क्या है, काफ़ी बड़ा एक्सपीरियंस है, क्योंकि ये ऑलरेडी ग्लोबल जो बड़े-बड़े ब्रांड है, आप सैमसंग की बात कर लीजिए, मोटोरोला की बात कर लीजिए, नोकिया की बात कर लीजिए, या और भी बड़ी-बड़ी कंपनी है उनकी बात कर लीजिए, उनके मोबाइल ये ऑलरेडी क्या कर रहा है, मैन्युफैक्चर कर रहा है, ठीक है। तो DIXON TECHNOLOGY के लिए बहुत बड़ा अपॉर्चुनिटी है। क्यों? क्योंकि आईफोन 14 अभी सीरीज आ रहा है, उसके बाद 15, 16, 17, आपको तो पता ही है कि आईफोन का जो नाम है वो देखते से ही दोस्तों एकदम बड़ा लगता है, एप्पल, आईफोन, ये सभी को पता है। तो इसी चीज़ से दोस्तों DIXON TECHNOLOGY को कितना फ़ायदा हो सकता है ये आप एक प्रकार से अपने माइंड में इमेज क्रिएट कर सकते हैं। तो हमारे लिए दोस्तों ये जो न्यूज़ है ना, ये आई मतलब आईफोन से रिलेटेड भी और DIXON TECHNOLOGY से रिलेटेड भी बहुत अच्छा देखने को मिल रहा है, ठीक है। और DIXON TECHNOLOGY का लास्ट ट्रेडिंग सेशन का अगर परफॉर्मेंस देखें हम, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं DIXON TECHNOLOGY, ठीक है, लास्ट ट्रेडिंग सेशन में हल्की सी गिरावट के साथ चार हज़ार चौहत्तर रुपये पर क्लोज हुआ। अब इसका बावन बिग का हाई छः हज़ार दो सौ तिरसठ रुपये का है, सभी को पता है, ठीक है। और लास्ट पाँच दिन में आप देख सकते हैं Stock काफ़ी ज़्यादा भाग चुका है। ये Stock में भी कल बड़ी गिरावट हमें देखने को मिल सकती है। एक महीने में दस परसेंट Stock भागा हुआ है। छः महीने की अगर मैं बात करता हूँ तो छः महीने में लगभग पौने पाँच परसेंट Stock गिरा हुआ है, ठीक है। और ओवरऑल की अगर मैं बात करता हूँ तो कंपनी को मार्केट में आए हुए ज़्यादा समय नहीं हुआ है, लेकिन काफ़ी अच्छा दोस्तों मार्केट को ऑब्जर्व कर चुका है, ठीक है। और अच्छा खासा रिटर्न भी अपने शेयर होल्डर को ये दे चुका है प्रीवियस में, तो आगे भी दे सकता है दोस्तों, क्योंकि इन्हीं सब चीज़ को देखते हुए हमें इनका फ्यूचर का कंडीशन पता चलता है। अगर दोस्तों ये टाई अप कर लेता है आईफोन के साथ या आईफोन इसके साथ टाई अप कर लेता है तो डेफिनेटली दोस्तों डिक्सन को काफ़ी अच्छा फ़ायदा इस चीज़ से मिलेगा। खैर वो तो बात आगे की है कि वो टाई अप कब होता है वो देखने वाली बात रहेगी। और लास्ट कंपनी को देख लेते हैं जो बोनस देने जा रही है। दोस्तों कंपनी का शेयर का प्राइस आप देख सकते हैं सात सौ पिचासी रुपये के आसपास का है। लास्ट ट्रेडिंग सेशन में ये Stock चार परसेंट भागा है। लास्ट एक साल के परफॉर्मेंस की अगर मैं बात करता हूं तो सत्तासी अट्ठासी परसेंट Stock भाग चुका है, आप देख सकते हैं इतने हाई पर गया था और उसके बाद डीप लगाया काफ़ी बड़ा, फिर उसके बाद एक अच्छा खासा तेजी दिखाया। पाँच साल की मैं बात करता हूं तो पाँच साल में सत्तर परसेंट तक का परफॉर्मेंस है। और ओवरऑल की अगर मैं बात करता हूं तो ये कंपनी मार्केट में काफ़ी पुरानी और लगभग एक हज़ार परसेंट तक का इसने रिटर्न अपने शेयर होल्डर को दिया है। इसका बावन बिग का ही नौ सौ उनतीस रुपये पचपन पैसे के आसपास हमें देखने को मिलता है। तो कंपनी का नाम क्या है? कंपनी का नाम है दोस्तों पौंडी Oxide and chemical limited. आप नाम से ही जान चुके हैं कि कंपनी एक केमिकल सेगमेंट में काम करती है। उसके साथ ही कंपनी बोनस दे रही है one is to one ratio का, लेकिन रिकॉर्ड डेट एक्स डेट क्या है वो हम देख लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों बीएसई के साइट पे हम आ चुके हैं। ये Pondy oxide and chemical company का हमने पूरा डाटा ओपन किया है और नीचे चलते हैं और यहाँ पर आप कॉरपोरेट एक्शन पे आप देख सकते हैं ये कंपनी ने बोनस तो पहले ही अपडेट कर दिया था, लेकिन दोस्तों उसका एक्स डेट आना बचा हुआ था जो कि आ चुका है कब का, अट्ठाईस नौ दो हज़ार बाईस। मतलब दोस्तों 28 सितंबर की डेट है ये एक्स डेट, मतलब 29 सितंबर की जो डेट है वो रिकॉर्ड डेट है। ये चीज़ को आप समझ के चलिएगा। अगर आप इस बोनस के लिए एलिजिबल होना चाहते हो, इस बोनस में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं, तो दोस्तों आपको 27 तारीख तक इस शेयर को खरीदना होगा, तभी दोस्तों आप इस बोनस के लिए एलिजिबल हो पाओगे 27 सितंबर तक। अदरवाइज़ आप 28 को अगर खरीदोगे तो आपको कुछ भी नहीं मिलेगा। इस चीज़ को थोड़ा सा संभल के चलिएगा, ठीक है। तो ये था दोस्तों तीनों कंपनी के रिलेटेड अपडेट, ठीक है। तो इस वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब, क्योंकि डेली बेसिस पर से बेहतरीन अपडेट हम आप लोगों तक लाते रहते हैं। तो थैंक यू दोस्तों।